कोऑर्डिनेशन कंपाउंड लिखिए, एमओटी। ये लेक्चर नंबर कितना है स्टूडेंट? लगता है आई थिंक 4 होना चाहिए, राइट? हाँ, एक केमिकल बॉन्ड, देखिए केमिकल बॉन्डिंग में मैं तो लिखवाया तो था फर्स्ट क्लास में, केमिकल बॉन्डिंग में ये सब पार्ट है, राइट? तो केमिकल बॉन्डिंग का hybridisation, MOT, VBT, H bonding, all they are the part of what? Chemical bonding, correct? इसे केमिकल बॉन्डिंग चलेगा आराम से, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए कैसे क्वेश्चन पूछा था, एक क्वेश्चन हाइब्रिडेशन से आ गया, एक क्वेश्चन एमओटी से आ गया, तो आ गया ना केमिकल बॉन्डिंग से दो क्वेश्चन। चलिए इसे फर्स्ट पॉइंट बनाइएगा। According to molecular orbital theory, according to molecular orbital theory, when the nucleus of two atom come close to each other, when nucleus of two atom come close to each other, their atomic orbital interact, their atomic, फिर से सुन लीजिएगा, according to MOT, according to molecular orbital theory, when nucleus of two atom come close to each other, come close to each other, their atomic orbital interact, their atomic orbital interact, resulting in the formation of molecular orbital, resulting in the formation of molecular orbital. ये पहला पॉइंट हो गया, molecular orbital. Second point, the atomic orbital of atom in a molecule, the, the atomic orbital of atom in the molecule completely lost their identity, completely lost their identity.
बोलिए ऐसा क्यों मैंने बोला? तो सर अब एटम तो रहा नहीं, मॉलिक्यूल रहा ना, तो अब मॉलिक्यूल का ऑर्बिटल हो गया, करेक्ट। जब, जब तक एटम अलग था तब तक एटम का ऑर्बिटल था तो एटॉमिक ऑर्बिटल बोल रहे थे, अब मॉलिक्यूल बन गया तो मॉलिक्यूल का ऑर्बिटल बॉक्स बन गया, मॉलिक्यूल का ऑर्बिटल, तो उसको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बोलेंगे, correct. Third point, molecular orbital, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं, ठीक है, एमओ मतलब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, रिप्रेजेंटेड बाय, बताइए स्टूडेंट, एटॉमिक ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट करते थे S, P X, P Y, P Z etcetera, right. थोड़ा कभी कभी हाँ ना बोलते रहिएगा पीछे से। मॉलिक्यूलर जैसे एटॉमिक ऑर्बिटल लिखते हैं ना S, P X, P Y, P Z etcetera, वैसे ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का भी नाम दिया गया है। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल रिप्रेजेंटेड बाय, बोलिए, सिग्मा, पाई एंड डेल, ठीक है। बट हम लोग का काम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में यहाँ तक ही चल जाएगा, ओके। चलिए, तो एक्चुअली मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट, मेनली मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दो टाइप का होता है। एक तो हो गया बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक रहेगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। एक बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और एक नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो यहाँ देखिए, मेनली ओवरलैपिंग से कौन बनता है, जब ओवरलैप करता है तो कौन सा बनता है सर? ए बनता है, ए बनता है, राइट। इसमें तो ओवरलैपिंग हुआ ही नहीं, जीरो ओवरलैपिंग, राइट। <clears throat> इसलिए सिर्फ लिखने के लिए लिख दिए, बट इसको हम लोग अकाउंट में नहीं लेंगे, करेक्ट, क्योंकि इसमें सर ना ही डिस्ट्रक्टिव ना ही कंस्ट्रक्टिव, कुछ होगा ही नहीं। तब कुछ होगा ही नहीं, इसका मतलब इसमें एटम से मॉलिक्यूल के फॉर्म में आने के बाद जस्ट एक कोई पूछेगा जीरो ओवरलैपिंग का ऑर्बिटल को क्या बोलिएगा, तो नॉन बॉन्डिंग बोल देंगे, नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, इसे कोई काम नहीं हुआ है। तो मेनली हम लोग को क्या पढ़ना है, <clears throat> बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, करेक्ट। अब एक और पॉइंट लिखिए, अब जो समझा रहे हैं पहले उसको समझ लीजिए, तब मैं उस पॉइंट को लिखवाऊंगा। पहला पॉइंट, ऑर्बिटल बोल रहे हैं ना, क्या बोल रहे हैं? ऑर्बिटल। तो ऑर्बिटल में कितना इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकता है और according to which principle? Sir दो, अकॉर्डिंग टू पॉली, राइट। लेकिन ये तो हम लोग पढ़े थे एटॉमिक ऑर्बिटल के लिए, maximum two electron in one orbital according to Pauli exclusion principle. तो जिस तरीके से एटॉमिक ऑर्बिटल को दिखाते हैं उसी तरीके से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का भी बॉक्स बनाकर दिखा सकते हैं। और तब कोई पूछेगा तो ऑर्बिटल जब बोल दिए तो ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकता है, करेक्ट। इसका मतलब अब यहाँ पे देखिए, तो हम लोग क्या किया कि सिर्फ पॉली का प्रिंसिपल वहाँ के लिए याद रखें, बट पॉली का प्रिंसिपल क्या था कि वन ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, वन ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन, राइट। लेकिन वो ऑर्बिटल एटॉमिक ऑर्बिटल भी हो सकता है या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी हो सकता है। इसका मतलब Pauli exclusion principle also valid for molecular orbital, correct, हाँ या ना? पहला पॉइंट सीख लिए, इसको मैं लैंग्वेज दे दूंगा। आइए मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन के लिए, तो किसी भी ऑर्बिटल में, चाहे एटॉमिक ऑर्बिटल हो या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो, मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन और दोनों का स्पिन जस्ट अपोजिट, करेक्ट। अब सेकंड चीज ये, लेकिन ये किसको हम लोग समझे? तो सर ये तो हम लोग पॉली को समझ लिए कि पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल या ऑब्जेक्टिव आएगा, Pauli exclusion principle valid for atomic orbital, molecular orbital, both, none of this, तो valid for both atomic orbital as well as molecular orbital, correct. अब यहाँ देखिए स्टूडेंट, थोड़ा सा हुंड्स रूल का रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। Hund's rule of maximum multiplicity क्या था जरा बताइए तो। कि मान लेते हैं कि मेरे पास, मेरे पास टू पी ऑर्बिटल है, तो टू पी एटॉमिक ऑर्बिटल, मान लेते हैं टू पी का एटॉमिक ऑर्बिटल है और मेरे पास तीन ही इलेक्ट्रॉन है। कितना इलेक्ट्रॉन है? तो टू पी का जो तीन इलेक्ट्रॉन है, टू पी तीन बॉक्स है, two p x, two p y, two p z, उन सब का energy level according to N plus N, N plus L different है या सेम है? तो sir all this three are degenerate atomic orbital, right. तो हुंड्स का रूल था कि अगर मैं किसी सबसेल, सबसेल के लिए इनसफिशियंट इलेक्ट्रॉन है तो सबसे पहले हर ऑर्बिटल में, हर बॉक्स में एक एक इलेक्ट्रॉन विथ पैरेलल स्पिन देंगे, और अगर बचेगा तो पेयरिंग करेंगे, अदरवाइज पेयरिंग नहीं करेंगे। यही था ना हुंड्स का मेन कॉन्सेप्ट। इसका मतलब अगर मेरे पास तीन इलेक्ट्रॉन है तो हम लोग एक एक इलेक्ट्रॉन विथ पैरेलल स्पिन देंगे, तो ऊपर रखें या नीचे? तो सर ऊपर एक है तो सब ऊपर रहेगा, नीचे एक है तो सब नीचे रहेगा, करेक्ट।
देखिए देखते देखते नवंबर आ गया, नहीं आज देखते देखते नवंबर हो गया। कुछ लोग अभी विचार ही कर रहे हैं कि पढ़ाई शुरू करें या नहीं करें। और इसमें से कुछ क्रैश कोर्स के स्टूडेंट हैं, तो देखते हैं हम लोग लॉकडाउन में कब से लगे थे, सर एक फर्स्ट में से लग गए थे पढ़ाने के लिए, राइट? और तब से लगे हैं, तब से लगे पड़े हैं, राइट? लगे हुए हैं, लगे हुए हैं। दिस इज कॉल्ड कंटिन्यूटी, करत करत अभ्यास के, इसलिए लगे रहना पड़ता है। कम से कम क्रैश कोर्स में भी पढ़े दो महीना, कुछ तो सीखे, बहुत कुछ। तो एक मतलब क्या बोले, हम लोग उसी के लिए रेडी रहेंगे ना, हम लोग तो उसी के लिए रेडी रहेंगे, राइट? अब उसमें जो, हाँ क्या बोले, नहीं आवाज़ आया, बाद में फिर पूछूँगा क्या बोले हैं अभी। न-, हाँ, voice is not clear, okay चलिए कोई बात नहीं है। तो यहाँ देखिए, अब सपोज कीजिए कि मैंने यहाँ पे एक मॉ-, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाया, molecular orbital something like this, ये है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ऐसा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जिसका दो बॉक्स का एनर्जी लेवल सेम है, सेम एनर्जी लेवल है, मतलब ये दोनों कैसा molecular orbital, let us suppose degenerate, degenerate molecular orbital. इससे 200% गारंटी है क्वेश्चन बन जाएगा आपसे, ठीक है। और पूछने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। कभी-कभी तो नीट में मैं देखा हूँ 2016 में तीन-तीन क्वेश्चन एमओटी से ही आ गया है, फ्री में मार्क्स, 12 मार्क्स। तो देखिए डीजनरेट मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल अगर है और मेरे पास अगर दो इलेक्ट्रॉन है तो क्या स-, किसी एक में ही दोनों दे देंगे या यहाँ भी same situation just like atomic orbital, यहाँ भी सेम सिचुएशन, करेक्ट। इसका मतलब है कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में, इसका मतलब molecular orbital theory also obey Pauli exclusion principle as well as also obey Hund's rule of maximum multiplicity, correct. Conclusion लिखिए, वो इस नेक्स्ट पॉइंट पे था, जो मैं पॉइंट लिखवा रहा था उसका नेक्स्ट पॉइंट यही था, molecular orbital theory also obey Pauli exclusion principle as well as Hund's rule of maximum multiplicity, as well as Hund's rule of maximum multiplicity. यहां तक लिख लीजिए। अब एक और पॉइंट लिखिएगा, बोलिए एट, एटम में कितना न्यूक्लियस? वन। एटम में तो न्यूक्लियस एक ही रहेगा ना, तो सारा इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन सिर्फ एक न्यूक्लियस की तरफ रहेगा। इसका मतलब एटम क्या रहे, एटम क्या है? मोनोसेंट्रिक। मोनोसेंट्रिक मतलब उसका सा, सारा इलेक्ट्रॉन एक न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्टेड रहेगा। But what about molecule? Molecule बन गया तो मॉलिक्यूल ग्रुप ऑफ एटम से बनेगा, तो उसमें मॉलिक्यूल में एक ही न्यूक्लियस रहेगा या मोर देन वन रहेगा? तो उसको मोनोसेंट्रिक बोलेंगे या पॉलीसेंट्रिक बोलेंगे? एक लाइन लिख लीजिएगा, atomic orbital is monocentric, atomic orbital is monocentric but molecular orbital is polycentric. Atomic orbitals are monocentric but molecular orbital are polycentric. Centric मतलब सेंटर, मतलब यहाँ पे मेरा मीनिंग कर रहा हूँ न्यूक्लियस से, राइट। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ये नेक्स्ट पॉइंट ऑलरेडी मैं एल सी ए ओ में पढ़ा चुका हूँ, linear combination of atomic orbital, बस लिख लेते हैं। Actually linear combination of atomic orbital is the part of molecular orbital theory, correct. वो जो मैंने आपको समझाया था linear combination of atomic orbital actually molecular orbital का ही पार्ट था। तो लिखिए, according to L C A O, according to L C A O, full form क्या रहेगा? Linear combination of atomic orbital.
The number of molecular orbitals form, the number of molecular orbital form is equal to, is equal to number of combining atomic orbital is equal to number of combining atomic orbital. Underline कर दीजिएगा, मैं क्या बोला, number of combining atomic orbital, ठीक है, कंबाइनिंग एटॉमिक ऑर्बिटल। अब इसका मतलब समझिए, ऐसे मान लेते हैं कि एटम ए और एटम बी अपना वन एस वन एस लेकर जा रहा है बॉन्ड बनाने के लिए, तो एटम ए ने कितना ऑर्बिटल प्रोवाइड किया सर? वन, एस में एक ही बॉक्स होता है, राइट। और एटम बी ने कितना प्रोवाइड किया? वन। तो टोटल कितना आया ओवरलैप करने के लिए? दो, दो एटॉमिक ऑर्बिटल। तो जितना एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप के लिए आएगा उतना ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। बट ओवरलैप दो टाइप का हो सकता है, कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव, राइट। इसका मतलब है कि जितना, जितना एटॉमिक ऑर्बिटल अवेलेबल है ओवरलैपिंग के लिए उतना ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, लेकिन उसका हाफ क्या बनेगा? बॉन्डिंग, और हाफ क्या बनेगा? Anti bonding. तो जहाँ से लिख रहे थे वहाँ से लिखिए, हम लोग लिख रहे थे number of molecular orbitals formed is equal to number of combining atomic orbital in which half of them number of molecular orbital formed is equal to number of combining atomic orbital, comma, in which half of them is BMO, in which half of them is BMO and half of them is anti-bonding molecular orbital. जिसमें से आधा क्या रहेगा? बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और आधा क्या रहेगा? Anti bonding molecular orbital, correct. अब यहाँ देखिएगा स्टूडेंट, ध्यान से देखिए, अब लिखिए bonding molecular orbital, bonding molecular orbital, इसका पहला पॉइंट बनाइएगा। It is represented by bonding molecular, it is represented by sigma, pi and del. अच्छा स्टूडेंट, आसाम जनरल का आसाम कोटा के लिए नीट देने के लिए क्या 60% बोर्ड में चाहिए क्या? जनरल का आसाम कोटा के लिए मैं पूछ रहा हूँ, ऑल इंडिया कोटा के लिए नहीं, आसाम कोटा के लिए पीसीबी में 60 चाहिए। ओवरऑल, ओवरऑल से मतलब नहीं, ओवरऑल 55 या 50, लेकिन पीसीबी में 60 चाहिए। तो 60 तो लगेगा ही, मेडिकल का तैयारी कर रहे हैं, डॉक्टर बनने जा रहे हैं, राइट? 60 तो कितना कम मार्क्स है, नहीं बोलने में भी खराब लगता है। हाँ, अब यही बात तो मैं इन आप लोग से ही पूछ रहा हूँ। पीसीबी में 60 नहीं है, कितना, कितना है? 58.3। बेटरमेंट दे दे सकते हैं जिसमें मार्क्स कम है, और थोड़ा मार्क्स ले आइएगा। अब इसके लिए तो मैं आप ही लोग से पूछ रहा हूँ, मुझे और भी कंफर्म होना पड़ेगा, लेकिन पहले तो शायद मैं 58 या ऐसे कुछ जानता था, लेकिन अभी तो आप लोग बोल रहे हैं 60%, इसको पूछना पड़ेगा। दो सब्जेक्ट का कोई बेटरमेंट दीजिएगा ना, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का दे दीजिएगा, बढ़ जाएगा परसेंटेज, राइट? चलिए अब यहाँ देखिए, it is bonding molecular orbital को रिप्रेजेंट करता है सिग्मा, पाई और डेल से। अच्छा बोलिए, तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बॉन्ड को फॉर्म करता है या डिस्ट्रॉय करता है? इट कंस्ट्रक्ट या इट, इट डिस्ट्रक्ट? तो ऑब्वियसली बॉन्ड बनाता है, right? It construct the bond.
अब एक मिनट ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट, बॉन्ड कंस्ट्रक्टिव ओवरलैपिंग में एटम ए और बी का इलेक्ट्रॉन क्लाउड एक दूसरे से दूर जाता है या पास आता है? इसका मतलब है कि अट्रैक्शन ज़्यादा है with respect to repulsion, bond बन रहा है, राइट। चार टाइप का फोर्स दिखाए थे, दो अट्रैक्शन का, दो रिपल्सन का, इसका मतलब अट्रैक्शन ग्रेटर देन रिपल्सन। तो एक चीज़ हम लोग जानते हैं कि अट्रैक्शन इंक्रीजेज, एनर्जी डिक्रीजेज, हाँ या ना? इसका और bond formation is always exothermic process, no exception. किसी दो एटम के जब बॉन्ड अगर बनता है, एंटी बॉन्डिंग का नहीं बात कर रहा हूँ, बॉन्डिंग का बात कर रहा हूँ, किसी भी दो एटम के बीच अगर बॉन्ड बनता है तो damn sure bond formation always exothermic होता है। वजह सर, बॉन्ड बनेगा तो ओवरऑल अट्रैक्शन ज़्यादा रहेगा, तो attraction increases, potential energy decreases. तो जितना अमाउंट से डिक्रीज करेगा उतना वो अमाउंट को ही हम लोग बॉन्ड एनर्जी बोलते हैं, करेक्ट। इसका मतलब कि क्वेश्चन ये हुआ कि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के फॉर्मेशन के टाइम पे एनर्जी एब्जॉर्ब होगा या रिलीज होगा? तो सर रिलीज होगा। इसका मतलब है कि बॉन्डिंग, मान लेते हैं कि मैंने ए बोला है, ए कन्वर्टेड टू बी, और बोला कि यहाँ पे delta H equal to minus twenty joule, तो माइनस साइन क्या इंडिकेट करता है सर? एनर्जी रिलीज हुआ। कहाँ से रिलीज हुआ? ए से रिलीज हो गया, करेक्ट। और ए से रिलीज होकर बी बना है। इसका मतलब मैं बोलूँगा एनर्जी ऑर्डर, एनर्जी का ऑर्डर ए और बी में, ए और बी में किसका एनर्जी ज़्यादा है? ऑब्वियसली ए का ज़्यादा है। ए से तो ख-, इतना ख-, रिलीज होने के बाद ही बी बना है। इसका मतलब energy of A greater than energy of B, right. कोई भी प्रोसेस अगर एक्सोथर्मिक है तो रिएक्टेंट साइड का एनर्जी प्रोडक्ट साइड के रिस्पेक्ट में ज़्यादा रहता है। अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन को अगर हम लोग ग्राफ से दिखाएं तो यहाँ पे रिएक्टेंट, यहाँ प्रोडक्ट, तो किसका एनर्जी लेवल ज़्यादा रहेगा? रिएक्टेंट का ज़्यादा रहेगा with respect to product, okay. अब यहाँ से लॉजिक, आपसे कोई पूछेगा atomic orbital before formation of molecular orbital, before formation of bonding molecular orbital, atom, atom के फॉर्म में था, एटॉमिक ऑर्बिटल था, तो एटॉमिक ऑर्बिटल और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में किसका एनर्जी लेवल ज़्यादा रहेगा? तो सर एटॉमिक ऑर्बिटल का ज़्यादा रहेगा, क्योंकि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जब बनेगा तो एनर्जी रिलीज करेगा, बिकॉज ओवरऑल अट्रैक्शन ज़्यादा है, करेक्ट। तो लिखिए, ये भी क्वेश्चन आएगा और इसी से एनर्जी लेवल डायग्राम ड्रॉ कीजिएगा। लिखिए, potential energy of, potential energy of bonding molecular orbital, potential energy of bonding molecular orbital is less than Corresponding atomic orbital. What the meaning of corresponding atomic orbital? मतलब जिस एटॉमिक ऑर्बिटल से वो बना है उसके रेस्पेक्ट में। Okay, potential energy of bonding molecular orbital is less than corresponding atomic orbital. एक और पॉइंट, एस और एस के ही देख लीजिए। यहाँ पे आप देखे हो कि एस और एस के बीच में जब बॉन्डिंग बनता है तो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन क्लाउड बीच में आ जाता है एक दूसरे मर्ज होने के लिए, राइट? रिपेल होता है या अट्रैक्ट होता है? इसका मतलब है कि electron cloud concentrated towards the nucleus, दो न्यूक्लियस के बीच में आ गया, राइट? लेकिन एंटी बॉन्डिंग में situation is just like this. इसका मतलब एंटी बॉन्डिंग में electron cloud concentrated towards the nucleus या it is away from the nucleus. ये दो, दोनों के न्यूक्लियस के बीच में नहीं रहा, दोनों के न्यूक्लियस से दूर चला गया है। यहाँ पे ये दोनों के न्यूक्लियस के बीच में आ गया है, राइट? तो एक पॉइंट लिखिएगा, next point, in a bonding molecular orbital, in a bonding molecular orbital electrons are concentrated towards the zone of nucleus. Electrons are concentrated towards the zone of nucleus. In a bonding molecular orbital, electrons are concentrated towards the zone of nucleus. Comma, बोलिए बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मॉलिक्यूल को डीस्टेबलाइज करेगा या स्टेबलाइज करेगा? ऑब्वियसली स्टेबलाइज करेगा। Comma, bonding molecular orbital stabilize the molecule. Bonding molecular orbital stabilize the molecule. एक और पॉइंट लिखिएगा, electrons present in bonding molecular orbital, electrons present in bonding molecular orbital are called bond, bonding electron. Anti bonding electron बुलाएंगे या बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन? Bonding electron. चलिए बोलिए, bonding molecular orbital is the result of constructive या डिस्ट्रक्टिव, एडिशन या subtraction. Bonding molecular orbital is the result of, कुछ पॉइंट लिखवाना है इसलिए लिखवा दे रहे हैं, ठीक है। Bonding molecular orbital is the result of, थोड़ा बोला कीजिए आप लोग फिल इन द ब्लैंक में, addition overlapping, psi A plus psi B. चलिए कुछ सर्टेन पॉइंट था। अब लिखिए anti bonding molecular orbital, anti bonding molecular orbital. पहला पॉइंट तो सब लोग जानते हैं, A B M O represented by, किससे रिप्रेजेंट करेंगे? सिग्मा स्टार, पाई स्टार और and del star. Next point, it construct या डिस्ट्रक्ट, डिस्ट्रक्ट द बॉन्ड। इसी में मिला लीजिएगा, एक्स्ट्रा पॉइंट बना। It is, it is the result of subtraction overlapping, it is the result of subtraction overlapping, it is the result of subtraction overlapping, मतलब साई ए माइनस साई बी का रिजल्ट है, करेक्ट। तो ये बॉन्ड को तोड़ ही रहा है, तो ये मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल में बॉन्ड रहना चाहिए, अब बॉ-, बॉन्ड को ब्रेक कर रहा है, राइट। जस्ट अब बॉन्ड बनने के अपोजिट में काम कर रहा है, इसका मतलब ये इट स्टेबलाइज द मॉलिक्यूल या डीस्टेबलाइज द मॉलिक्यूल। इसी में उस पॉइंट को लिख लीजिए, it destabilize the molecule, नेक्स्ट पॉइंट, अच्छा बोलिए, बताइए स्टूडेंट, यहाँ पे जब anti bonding molecular orbital subtraction overlapping रहता है तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड दो एटम का क्या अट्रैक्ट होता है या एक दूसरे से रिपेल होता है? इसका मतलब है कि यहाँ पर रिपल्सन डोमिनेट है ओवर अट्रैक्शन। तो इलेक्ट्रोस्टेट अभी आप सब लोग पढ़ रहे हैं। अच्छा, इलेक्ट्रोस्टेट में मैं अपना भी आपको लेक्चर भेज दिया था, उसको भी आप लोग फॉलो कर लेते हैं क्या? टाइम ज़्यादा टाइम रहेगा तो फॉलो कीजिएगा, ऐसे उसमें सब कुछ ए टू जेड, लेकिन है ए टू जेड, उसमें not a single point missing है, तो ना एक सिंगल पॉइंट मिसिंग, बहुत ही बैलेंस है। और उसके बाद गॉस लॉ भी बहुत बढ़िया से, लेकिन वो डेप्थ में है लेक्चर, मतलब बहुत बढ़िया से बैलेंस है, थ्योरी प्रॉब्लम जैसे चलना चल रहा है। बट सर का भी मैं देख रहा हूँ बहुत अच्छे से प्रॉब्लम करवा रहे हैं, प्लीज़ साथ में सर के साथ फॉलो करते रहिए। और एक क्लास सर को मैं पहले आपके सामने भी बोल दिया हूँ, क्लास असाइनमेंट बनवाने के बाद ही आगा, अगला चैप्टर शुरू करना है, ठीक है? या क्लास असाइनमेंट के लिए टाइम ले लीजिएगा वन वीक का, लेकिन सारा ख़त्म करवाने के बाद ही, ये आप लोग का ड्यूटी रहा। आज अगर नहीं डिस्कशन हुआ है तो प्लीज़ मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा कि सर इसका डिस्कशन होने से अच्छा था, मेरा टॉपिक को छोड़कर मैं वहाँ मैं अपना टॉपिक संभालूंगा। तो देखिए, repulsion increases, then what about potential energy increases. इसका मतलब है कि एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का potential energy level corresponding atomic orbital से कम रहेगा या ऊपर चला जाएगा? ऊपर चला जाएगा। तो एक लाइन लिख लीजिए, potential energy of, potential energy of anti bonding molecular orbital is higher than corresponding atomic orbital. चलिए एक और पॉइंट लिखिए, electron present in anti bonding molecular orbital, electrons, electrons present in anti bonding molecular orbital is called anti bonding electron, is called anti bonding electron, indicated by Na, anti bonding electron.
तो देखिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कहीं कहीं पे मैं बोलते रहूँगा एंटी एरोमेटिक टर्म सुनिएगा, एंटी एरोमेटिक, ठीक है। तो एंटी एरोमेटिक बोलने का सेंस यही है कि वहाँ का एंटी एरोमेटिक में कुछ इलेक्ट्रॉन जिसके वजह से वो एरोमेटिक बन रहा था उसका कुछ electron anti bonding molecular orbital में चला जाता है, इसलिए उसको बोलते हैं एंटी एरोमेटिक, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे क्या लिखिएगा, यहाँ का electron cloud concentrated towards the zone of nucleus या away from the zone of nucleus. लिखिए, in a anti bonding molecular orbital, in a anti bonding molecular orbital electrons are cons-, electrons are concentrated away from the zone of nucleus, away from the zone of nucleus. चलिए स्टूडेंट, अब यहाँ देखिएगा, मान लेते हैं एटम ए का वन एस और एटम बी का भी वन एस मॉलिक्यूल बनाने के लिए आया, तो यहाँ पे तो दो पॉसिबिलिटी ना, psi A plus minus psi B, हाँ या ना, ओवरलैपिंग का दो तरीका, और एक तरीका, तरीका क्या रहेगा sir, psi A plus psi B रहेगा, करेक्ट। और दूसरा तरीका क्या रहेगा, psi A minus psi B. अब ये बोलने का रिक्वायरमेंट है क्या कि एस और एस का ओवरलैपिंग से सिग्मा बॉन्ड बनता है, ऑलरेडी तो वीबीटी में पढ़ा है कि एस एस ओवरलैपिंग से क्या बनता है, सिग्मा बॉन्ड, करेक्ट। इसका मतलब इस सिग्मा बॉन्ड का नाम क्या रहेगा, सिग्मा वन एस, और इस सिग्मा बॉन्ड का क्या नाम रहेगा, sigma star one S, correct. तो अगर सिग्मा वन एस ये मेरा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, सिग्मा वन एस का एनर्जी का कंपेयर वन एस से करेंगे करस्पॉन्डिंग एटॉमिक ऑर्बिटल से, वन, वन ऑर्बिटल का वन ऑर्बिटल के साथ मैं बोल रहा हूँ, वन ऑर्बिटल का वन ऑर्बिटल के साथ, तो किसका एनर्जी लेवल ज़्यादा रहेगा, इसका एनर्जी लेवल कम रहेगा, इसका ज़्यादा रहेगा, करेक्ट। लेकिन अगर सिग्मा स्टार का सिग्मा स्टार वन एस का कंपेयर करेंगे वन एस से तो इसका ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ से ही तो हम लोग ऐसे दिखाते हैं पोटेंशियल एनर्जी का डायग्राम। ए ने अपना दिया वन बॉक्स और बी ने भी अपना दिया वन बॉक्स, किसका, वन एस का, राइट। ये है ए का और ये है बी का, वन एस वन एस। तो टोटल बॉक्स आया कंबाइंड होने के लिए दो, तो टोटल मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी कितना बनेगा, दो बॉक्स बनेगा, राइट।
जिसमें हाफ ऑफ द बॉक्स रहेगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और हाफ ऑफ द बॉक्स रहेगा एंटी बॉन्डिंग का। तो ये जो हम लोग इलेवेंथ क्लास में जो एनर्जी लेवल डायग्राम दिखाते हैं वो यहाँ से ही तो क्लियर था जो यहाँ पे बताया, राइट। बहुत फेवरेट क्वेश्चन होता है क्लास इलेवेंथ का, ओके। नहीं, किसी का भी तो आप ड्रॉ कर सकते हैं, किसी का, हाँ, एक ना, एक नाइट्रोजन का, एक ऑक्सीजन का, एक 14 या 14 से कम का या 14 से ज़्यादा का, राइट। ये हो गया sigma star one S, sigma one S. हाँ बोलिए। तो मैंने ये जो वन एस वन एस लिया उसको मैं यहाँ पे ड्रॉ करने एनर्जी लेवल डायग्राम पे दिखाने का कोशिश किया, तो वन एस वन एस, तो जब इसके बाद दो यहाँ ए और ए मिलाकर हम लोग कितना प्रोवाइड किए, ओवरलैपिंग के लिए कितना लेके जा रहे हैं, ओवरलैपिंग के लिए दो ऑर्बिटल, तो ओवरलैपिंग के बाद भी दो ऑर्बिटल, जिसमें एक हाफ रहेगा बॉन्डिंग, हाफ रहेगा एंटी बॉन्डिंग। एंटी बॉन्डिंग का एनर्जी लेवल इसके रेस्पेक्ट में ऊपर रहेगा, एंटी और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का एनर्जी लेवल इसके रेस्पेक्ट में नीचे चला जाएगा, करेक्ट, जो मैंने यहाँ पे सिखाया, ठीक है। चलिए अब इसी के बेसिस पे हम लोग सब ऑल एनर्जी लेवल डायग्राम ड्रॉ कर लेंगे। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए, बोलिए मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम का, मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम का किस सबसेल का एनर्जी लेवल ज़्यादा है, किस बॉक्स का एनर्जी लेवल ज़्यादा है कम है, उसके लिए L plus N plus L rule था, right. Energy of orbital in atomic orbital, energy of atomic orbital decided by या given by a rule that is called N plus L rule. But molecular orbital के लिए ऐसा कोई रूल नहीं है। It is totally based on experiment. ये टोटली किस पे बेस्ड है? एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड है। इसलिए कोई ऐसा N plus L, N plus L के जैसा कोई रूल नहीं दिया गया है, क्योंकि इसके बाद अगर मैं एक सीक्वेंस एक ऑर्डर लिख दूंगा कि पहले इसमें इलेक्ट्रॉन पर फिर इसके बाद इसमें इलेक्ट्रॉन, तो आप पूछना शुरू सर इसका एनर्जी लेवल ज़्यादा क्यों हुआ कम क्यों हुआ, एक ही आंसर रहेगा, it is totally based on what, experiment. यहाँ पे कोई सच रूल एन प्लस एल के जैसा कोई रूल या आफबाउ के जैसा कोई रूल नहीं है, करेक्ट स्टूडेंट। एक मिनट, एक और पॉइंट मिस हो गया, देखिए नाम लेते हैं, याद आ गया। MOT also obey Aufbau principle. Aufbau principle क्या था कि जब हम लोग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉनिक, एटॉमिक ऑर्बिटल का जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ भेजते हैं सर, जिसका एनर्जी लेवल सबसे कम रहेगा, और उसको भरने के बाद सेकेंड हाईएस्ट, सेकेंड लोएस्ट, उसके बाद third lowest and so on. In similar fashion molecular orbital electronic configuration लिखने के टाइम पे भी we also obey Aufbau principle. इसका मतलब इलेक्ट्रॉन सबसे पहले किस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में भेजेंगे, जिसका एनर्जी लेवल सबसे कम है। एक लाइन मिला लीजिए।
Molecular orbital theory also obey Aufbau principle. Molecular orbital theory also obey Aufbau principle. It means electron first of all goes into lowest molecular orbital. चलिए कॉमा दीजिए, उसी में पॉइंट आगे बढ़ाइए कॉमा देकर। Energy of atomic orbital, energy of atomic orbital decided by n plus L rule. Energy of atomic orbital decided by n plus L rule, but energy of, but for energy of molecular orbital, but energy of molecular orbital there is no such a rule like n plus L. But energy of molecular orbital there is no such a rule like n plus L. It is totally based on experimental. It is totally based on experimental observation. चलिए तो आज का क्लास इतना ही। थ्योरी का हार्डली 45 मिनट्स का और क्लास बचा हुआ है एमओटी का। इसका मतलब दो क्लास में एमओटी पूरा ओवर कर दूंगा, ठीक है, और तब शुरू करेंगे। किसी।